आपको आपको बताने वाला हूं कि कैसी आप अपने मोबाइल फोन की मदद से ना कोई कंप्यूटर ना कोई लैपटप कुछ की जरुत नहीं आपको कैसे आप अपने mobile phone की मदद से live streaming कर सकते हो गेमिंग live streaming कर सकते हो अपने mobile phone की मदद से और इसके पहले मैंने दो चार वीडियो बना रखे उसके अंदर मैंने आप लोगों को streamlabs के बारे में बताया था जिसके अंदर से आप live streaming कर सकते हो अपने mobile phone की मदद से बट आज के इस व जो कि बहुत ही जाधा special है कि आप already recorded वीडियो को भी live stream कर सकते हो या फिर बोल सकते हो कि अगर आपने कोई एक game पहले ही खेल रखी है आप उसको record करके उसी time पे live stream कर सकते हो थोड़ा सा typical सा थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा होगा कि क्या क्या बोल रहा है ये बढ़ हाँ कि लोग जादा डिमांड कर रहे थे कि जैसे डाइनमो या फिर मौच बहुत करता या फिर करता है तो उनकी stream स्टार्ट होने से पहले लिखा हूँ आता है streaming स्टार्ट सून या पिर ऐसा कुछ लिखा आता है जो कि ठ्रेलर टाइप होने से पहले आता है तो वह हम कैसे करे औ 2000 लाइक के उपर पहुचा दो आज के आज ही ठीक है तो अगर पहुचा दोगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि इसके पहले भी मैंने वीडियो बनाइती जिसमें मैंने 600 लाइक्स का लाइक एम रखा था और आप लोगों ने 50,000 के उपर लाइक्स कर दिये थे करते हैं और विडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अब इतक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो क exposiving कर लो क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे ही बहुत सार concerned मिल जाते हैं जो कि आपको इस टेखनोलिजी वाली दुनिया से लड़ने के लिए मदद करेगी तो चलो यार बिडी को स्थार्ट मुझे पता है कि आपको मेर को हर किसी को या पर थोड़ा से एक लेवल हम लोग को जाधा चाहिए होता है बट हर बार जो वो चीज पॉसिबल नहीं होती सेम उसी तरीके से इस सॉट्वेर में आपको एक जो फीचर है जो की लैक कर रहा है जो की स्ट्रीम लैप्स में आपको मिलता है एक फीचर वो है बैनर वाला वो आपको इसमें नहीं देखने को मिलता है बट ये हर एक तरीके से streamlap से बहुत ही जादा बेटर है बट अगर आप चाहते हो कि streamlap से stream करना तो आप streamlap से कर सकते हो वो भी बहुत ही तगड़ा software है अपने preference के हिसाब से दोनों में से किसी एक को use कर सकते हो तो चलो अभी हम जाएंगे phone screen तो अब का name है prism life जिसको आप description में दिये के link पे click करके download कर सकते हो link पे click करोगे तो कुछ इस तरीके के website खुल जाएगी जहाँ पे आप इसके बारे में सारी details को पढ़ सकते हो जितने भी features है और यही से आप इसको install और download भी कर सकते हो download करने के बाद इसको install कर लेना है और जो भी game आप खेलना चाहते हो जै पर आप save videos after streaming कर सकते हो मतलब जो भी आप stream करेंगे वो आपकी gallery में बाद में save हो जाएगा और आप उससे highlights बगरा बना सकते हो तो अब जब हम gameplay stream करना चाहते है तो हमें पहले ही अपना face नहीं दिखाना है तो हमें क्या करना है left side को slide करना है तो कुछ options आजएंगे media पर click करन यह पहले ही apply नहीं होती हम इसको क्लिक करके apply कर सकते है या फिर disable भी कर सकते है तो add media पर जाके आप दूसरे media मतलब video या फिर photos को भी add कर सकते हो text पर click करके आप different different format वाले text को भी add कर सकते हो जो कि आप अपने stream के बीच में लगा सकते हो अब इससे सिर्फ आप gameplay stream नहीं बहुत सारी अलग-अलग streams भी कर सकते हो जैसे facecam stream या फिर होता है ना reaction videos भी बना सकते हो live stream के बीच में reaction videos भी बना सकते हो तो सोचो कितना awesome हो गया अब देखो जैसे हम left side slide करेंगे तो my studio में जाके हम उस black वाले जो layer को हमने मतलब जो media हमने add किया उसको हम zoom करके हम पूरा अपना face को ढख लेंगे अब इससे क्या होगा यह apply हो चुका ह अगर आप चाहो तो YouTube पे कर सकते हो Facebook पे कर सकते हो Twitch पे कर सकते हो अगर आप चाहो तो तीनों प्लैटफॉर्म में साथ साथ मतब एक ही साथ आप तीनों प्लैटफॉर्म पे स्ट्रीम कर सकते हो तो इसको करने के लिए आपको क्या नगन लाइव वाले section पर जाना है वहाँ कर सकते हो options आपको मिल जाते है अब अगर आपको multi stream करना है मतलब दोनों मतलब Facebook पे और YouTube पे एक ही साथ आपको stream करना तो यहाँ पर एक option मिल जाता है यहाँ पर आपके अगर 6-7 page है तो आप किसी भी page को select करके यहाँ पर आपको नीचे options मिल जाते है वहाँ पर आप select करने ना जिस भी page पे आपको यहाँ फिर ग्रूप में आपको stream करना है और just done कर देना यहाँ पर आपको दिखेगा कि सिर्फ आपको Facebook दिखा रहा है आपको जो भी overlay आगर आपने download कर रखा है कोई भी एक वीडियो है या फिर आपका intro है जो कि आप अपने viewers को दिखाना चाहते हो या फिर आप pre-recorded को वीडियो है उसको play करना चाहते हो अपनी stream में जो कि आपने कभी record की थी 4-5 मिनिट की या पर 10 मिनिट की वीडियो है आप उस intro में प्लेइस करगे क्योंकि हमने already background को black कर दिया है तो हम उस intro वाली जगह पर कोई भी वीडियो add करके play कर देंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि वो live stream हो रहा है की नहीं हो ठीक है तो यहाँ पर हमको जाना है मीडिया पर जैसे कि मैंने शुरू में बताता है यहाँ पर आपको जाना है और अपना जो भी overlay है यह तो मैंने free में download किया है YouTube से आप खुछ से भी बना सकते हो ऐसा एक वीडियो बहुत सारे ऐसे चैनल से आप YouTube पे सर्च कर सकते हो या फिर आपको free में भी मिल जाते copyrighted वाला मत उठाना क्योंकि उससे क्या है आपको बाद में दिक्कत कर सकता हूं ठीक है तो हमको क्या करना है हमको अभी सबसे पहला मारा preference हम देंगे इंट्रो पर मतब जो भी हम streaming सुन या पर जो भी हमने वीडियो आया पर एड की हम उसको दिखाना चाते हो तो यहां पर आप देख सकते हो कि यह पूरी वीडियो प्ले करके बताएगा कि यह की यह आपकी वीडियो है आप यह कि आपनी ऊडियंस को इंट्रो मेरे दिखाना चाते हो था इसे करने के बाद हमको क्या करना है हमको और कुछ सारा काम हो चुका है अब हमने बस एक बाश करना है कि हमने इसको पीछे बैग्रांड में फ्ले कर रखा है या when lock नहीं रखा है है उसको rotate कर रखा है कि नहीं कर रखा है आपको एक बाद चेक कर लेना है जन उसके बाद यह 321 करके start हो जाएगा 321 स्टार्ट करके यह जो साय stream आने लगेगी आप यहाँ पर कुछ भी option change करो आपके audience को नहीं दिखेगा आपको आपके audience को सिर्फ जो चीज आप देख रहे हो प्ले हो रही है वह दिखेगी मतलब जो भी changes आप कर रहे हो ना ऐसे slide कर रहे हो या पर कुछ भी कर रहे हो वह नहीं दिखने वाले आपके audience को तो आप माल लो यह जो इंट्रो हमने दिखाना था दिखा दिया सब कुछ हो गया अब हमें क्या करना है ग किलिक करोगे तो वह off हो जाएगा जिससे आपका चेहरा जो दिखने लगेगा और आप जब स्क्रीन कास्ट करोगे तो आपका पेसक्राइम आएगा और आपका जो स्क्रीन है वह भी आएगा तो जैसे कि आप देख सकते हो, यहाँ पर मैं skip भी कर सकते हो इस इंट्रो को, तो मैं यहाँ पर skip कर दूँगा, यहाँ पर मेरा black option आ रहा है, तो एक बार हम इसको click करेंगे एक हाथ से, और एक से हम करेंगे screencast पर click, click करने के बाद 3 second का हमको time मिलेगा, जिससे वो pause करके रखे तो आप वहाँ पर show chat या पर अपना camera off, on भी कर सकते हो, back करोगे तो वह back भी चला जाएगा, कोई दिक्कत बरी बात नहीं है, जो भी super chats आएंगे, आपकी screen पर आने लगेगा, जो भी chats आएंगे, आपकी screen पर आएगा, यहाँ आप देख सकते हो, prism live studio, रितिक सरकार, जो भ Facebook पर, YouTube पर, इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आप इस application की मदद से live streaming कर सकते हो, अपने mobile gaming का, या फिर आप अगर कोई दूसरी streaming करना चाहते हो, reaction streaming करना चाहते हो, या फिर कोई भी stream आप करना चाहते हो, अपने mobile phone की मदद से, तो आप इस application को download कर सकते तो description में आपको link मिल जाएगी so that's all for today's video अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आप इतनी देर तक देख रहे इस वीडियो को तो please जाने से पहले एक like बटन को दबा देना और like बटन को दबा दिया है तो जरूर से अगर आप नए हो तो subscribe बटन को भी दबा देना आगे और भी ऐसी वीडियो जाती रहेगी तो subscribe बटन दबाना bell notification को अउन कर लेना और कोई भी दिक्कत आती है तो मुझे comment section में बताना या फिर आप मुझे follow कर सकते हो instagram पे जाओ, fatak से जाओ फार दो, instagram पे जाकि मुझे follow कर लो और discord server को भी join कर सकते हो, dc description में आप लोगो को link मिल जाएगी, आप वहाँ से भी मेरे से बात कर सकते हो, और queries को solve कर सकते हो तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ till then, खुश रहो या